Question. Question says a particle executing simple harmonic motion of amplitude 4 centimeter and time period 12 seconds. Uh, the ratio between time taken हमें बताना है the ratio between time taken by it in going from its mean position to 2 centimeter and from 2 centimeter to its, uh, its extreme position क्या होएगा? ऑप्शन है वन, वन इज टू वन या one is to three, one is to four या फिर one is to two. Again simple सवाल है। अगेन इस सवाल को मैं करना चाहूँगा फेजर डायग्राम से। फेजर डायग्राम से ऐसे सवाल आपके विद इन थर्टी सेकेंड्स हो जाएंगे, uh, मुश्किल बिल्कुल नहीं होएगा इस सवाल को करने में। ऑलराइट, uh, ये आपका circular motion, uniform circular motion, उसका प्रोजेक्शन जब आप लेंगे, uh, उसके इस डायमीटर पे और फॉर that matter किसी भी डायमीटर पे, तो ये आपका एस एच एम शो करेगा। सो ये आपकी मीन पोजीशन है। Let's say t is equal to zero पे पार्टिकल यहीं चालू हुआ है, ये आपका प्लस ए है, ये माइनस ए है, प्लस ए और माइनस ए, ये सारे तो हमारा प्री वर्क हो गया। नाउ हमें ये पता है कि ये आपका ए जो है आपको चार सेंटीमीटर दिया हुआ है। हमें बताना है इसका टाइम जो आपका आएगा ए से ए बाय टू जाने में, यानी कि टू सेंटीमीटर जाने में, और उसके बाद ए बाय टू से ए जाने में। तो यहाँ से यहाँ जो उसने थीटा वन एंगल ट्रैवर्स किया और यहाँ से यहाँ जो थीटा टू एंगल ट्रैवर्स किया, फेजर डायग्राम से हम बात कर रहे हैं, उन दोनों के बीच का गैप बताना है अपने को। ठीक है, तो बहुत सिंपल सवाल है। थीटा वन की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी, अगर ये ए बाय टू है तो ये आपका हाइपोटेन्यूज हो गया ए, ये आया आपका ए बाय टू, तो थीटा वन जो हो गया, आ, हम लिख सकते हैं sine theta one will be equal to A by two divide by A, यानी कि one by two, which implies theta one will be equal to pi by six. So ये एंगल अगर पाई बाय सिक्स है तो थीटा टू जो है आपका, थीटा टू हो जाएगा पाई बाय थ्री। नाउ अगर आपको थोड़ी सी भी फेजर डायग्राम का थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस है, इस एंगल को देखते ही हम बता सकते हैं T one will be equal to T by twelve और टी टू जो आएगा that will be equal to T by six. हम बस पाई को टी बाय टू से रिप्लेस कर देते हैं। कैसे आया मैं भी समझा देता हूँ आपको। सो ये दोनों के टाइम आ गए, इन दोनों का हमें रेशो बताना है। तो T one divided by T two will be equal to T by twelve divide by T by six, ये वैल्यू हो जाएगी one by two. So based on this हम कह सकते हैं one by two option number T would be right answer. अब एक बार ये चेक कर लेते हैं कि अगर आपको थीटा पता है तो उससे आपका टाइम फटाफट हम कैसे लिख पाते हैं। सो ये अगर आपका हम बात करते हैं theta is equal to omega T, और इस ओमेगा को हम लिख सकते हैं two pi T by T, right. So अगर आपका थीटा एंगल है तो इसका टाइम जो है वो आ जाएगा theta divided by two pi multiplied by T, theta divide by two pi multiplied by T. और इसको हम ऐसा कर सकते हैं, इसको टू को इधर ले जाएं, सो ये हो जाएगा theta divide by pi multiplied by T by two. तो जैसे आपको थीटा पाई बाय सिक्स आया, पाई को रिप्लेस कर दें टी बाय टू से, आपका टाइम डायरेक्ट आ जाएगा। या एग्जाम हॉल में थोड़ा सा टाइम और बचा देता है और टेक्निकली बिल्कुल सही है, हम कोई शॉर्टकट नहीं ले रहे हैं यहाँ पे, कोई चीज़ें रट नहीं रहे हैं। Alright, so based on this हम कह सकते हैं इस सवाल का answer option number D would be the right choice.